जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, बड़ी खबर, भारतीय जेट इंजन दुविधा। जी हाँ, कार्रवाई का आह्वान। जैसे आप लोगों को पता ही होगा कि हमारे भारत के खुद की जेट इंजन डेवलप करने के लिए बहुत ही देरी कर रहा है। हालिया रिपोर्ट के मुताबिक हमारे भारत एक स्वदेशी 110 किलोमीटर thrust इंजन को डेवलप करने के लिए फॉर्जिन कंपनियों के साथ आगे बढ़ेगा है, जो कि दो हज़ार उनतीस तीस तक सामने आ जाएगा, मतलब दो सात आठ साल लगेंगे। तो अभी ये रिपोर्ट आ रहा है कि जैसे कि अभी कहा जा रहा है कि फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट के लिए 110 किलोमीटर thrust क्लास इंजन भी सफिशिएंट नहीं है। जी हाँ, तो एक जैसे कि एफ ट्वेंटी टू और F thirty five new variant पर व्यवहार किया जाता है वन हंड्रेड थर्टी से one hundred forty kilometre thrust class engine. और अभी ऐसा कहा जा रहा है कि जैसे हमारा भारत ये 110 किलोमीटर thrust क्लास इंजन के ऊपर काम कर रहा है और इसे लाने वाला है, मतलब ये न्यू इंजन हमारे AMCA के लिए सफिशिएंट नहीं होगा। तो इसे देखते हुए हमारा भारत ये न्यू इंजन के ऊपर एक न्यू इंजन के ऊपर जा सकता है, जो कि 140 kilometre thrust basic generate कर सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, बड़ी बात ये है कि हमारे DRDO और इसके लैब जो GTRE होता है, तो इसके द्वारा जो फॉर्जिन कंपनियों के साथ कोलाबोरेशन किया जाएगा, ये इंजन को हमारे देश में डेवलप किया जाएगा। तो ये सात आठ साल के अंदर मतलब दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक इसका फास्ट प्रोटोटाइप भी यहाँ पर टेस्ट हो जाएगा, साथ साथ 2028 तक ये प्रोडक्शन में चला जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि ये स्वदेशी इंजन 140 से 180 किलोमीटर thrust generate करेगा, जो कि सेवन जनरेशन या सिक्स जनरेशन प्लेटफॉर्म के ऊपर जा सकता है। मतलब ये सिक्स जनरेशन या सेवन जनरेशन प्लेटफॉर्म एयरक्राफ्ट को power दे सकता है।